Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 28th of March 2021. 28 मार्च 2021 का the Hindu newspaper analysis देखते हैं। शुरू करने से पहले आज के सवाल जिनके जवाब आप मुझे देंगे, जस्ट गूगल सर्च कर लीजिए अगर आपको नहीं बनता है। Very easy questions I am asking today. पहला सवाल है Praneet. Praneet is a e tendering portal launch recently by. Praneet एक ई टेंडरिंग पोर्टल है जिसको कि लॉन्च किया है रिसेंटली, किसने आपको बताना है। Options are A Ministry of Coal, B Ministry of Mines, C Ministry of Power या D Ministry of Steel. Second question is Shendurney Wildlife Sanctuary is located in which of the following states? Options are A Kerala, B Gujarat, C Karnataka, D Maharashtra. Question number third is Turahalli forest often seen in news recently is an urban forest area located in which of the following? इनमें से कहाँ लोकेटेड है आपको बताना है, ठीक है ना। तो Turahalli forest, options are A Goa, B Telangana, C Maharashtra, D D none of the above. आज का मैप एक्सरसाइज देख लेते हैं, काफ़ी अच्छा मैप है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। So let's see the map also. आज का जो मैंने मैप लिया हुआ है एंशिएंट पोर्ट्स का, the ancient ports of India. सारे मैप अपन सारे मैप कर रहे हैं। इसमें लास्ट क्लास में मैंने आपको मौर्यन एम्पायर के मैप दिखा दिया था, जो कि मौर्यन एम्पायर का रीजन था, कहाँ कहाँ फैला हुआ था वो मैंने आपको बताया था। आज के मैप में हम देखने वाले हैं कि आपके एंशिएंट पोर्ट्स कौन कौन से हैं। तो सबसे एंशिएंट पोर्ट तो आप सबको पता होगा कि यहाँ पे लोथल का पोर्ट है। लोथल क्यों? क्योंकि जो हड़प्पा मोहनजोदड़ो जब सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे तो उसमें भी डॉकयार्ड जो था वो लोथल में ही था। Then आपको भृगु कच्छ नीचे लिखा हुआ दिख रहा है, Bhrigu Kutch, this is actually the Bharuch वाला रीजन। तो भरूच रीजन है जो, वो भी भृगु कक्ष कहलाता था। बारी गाजा इसको बोलते थे, याद रखिएगा, बारी गाजा या भृगु कक्ष इसको कहते थे। And this was in which part? This was the Bharuch part. तो ऊपर हमने देखा सबसे पहले कौन सा, सबसे पहले हमने देखा लोथल पार्ट। लोथल का इंपॉर्टेंस क्या है कि वो जो है वो आपका हड़प्पा मोहनजोदड़ो के टाइम पे भी वहाँ पर आपको डॉकयार्ड मिला हुआ था और राइस ये सब चीज़ें वहाँ पे भी यूज़ होती थी। भृगु कक्ष मैंने आपको then बता दिया, ठीक है ना, भृगु कक्ष बता दिया। एंड तीसरा जो हम आपको नीचे देख रहे हैं वो वहाँ पर आपको सोपाड़ा एक दिख रहा होगा, सोपाड़ा दिख रहा होगा, और एक भागत भा, भागात्रव, उसके ऊपर भागात्रव दिख रहा है ना, ये भी गुजरात वाले रीजन में ही लाई करता है। वैसे ये भी कहना चाहिए गुजरात वाले रीजन में ही लाई करता है भागात्राव। एक माइनर साइट है जो कि आपका गुजरात वाले रीजन में आता है। हंसोट भरूच, भरूच का ही पार्ट है ये, है ना। तीसरा यहाँ पे सोपाड़ा दिख रहा होगा, सोपारा, सोपारा वाला जो पार्ट है एक्चुअली ये महाराष्ट्र वाले रीजन में आता है। सोपारा का पार्ट कहाँ पे आता है? महाराष्ट्र वाले रीजन में आता है। ये आप थोड़ा याद रखिएगा कि महाराष्ट्र के रीजन में आता है, ठीक है ना। तो लोथल देख लिया, भृगुकक्ष देख लिया एंड भगत राव देख लिया, ये तीनों आपके गुजरात वाले रीजन के हैं। Then Sopara आपका महाराष्ट्र का है। इधर मुजिरिस पोर्ट नीचे आपको दिख रहा होगा, Muziris, Muziris was in Kerala, very very important, Muziris was in Kerala. Then आपको कोरकाई दिख रहा होगा, कोरकाई जो है ना, कोरकाई ये आपका तमिलनाडु का है। कोरकाई कहाँ का है? ये आपका तमिलनाडु का है, इंपॉर्टेंट है ये भी याद रखिएगा, कोरकाई आपका तमिलनाडु का है। मुजिरिस आपका केरला का है।
इसके ऊपर पुहार या फिर कावेरी पट्टनम, पुहार या फिर कावेरी पट्टनम जो दिख रहा है ना, नाम भी याद रखना कि पुहार किसको बोलते हैं, पुहार या कावेरी पट्टनम। तो ये भी आपका, अ, त-, तमिलनाडु वाले रीजन में लाई करते हैं। और पुहार को अभी आजकल अगर देखो तो प-, पूम पुहार बोलते हैं, पूम पुहार करके एक जगह है जो कि आपका तमिलनाडु में है। तो this is another important port location for your ancient India, ठीक है ना। तो पुहार कावेरी पट्टनम। देन ऊपर हम देखें अरिक्कामेदु, अरिक्कामेदु जो है वो पुडुचेरी के लिए यूज होता है। अरिक्कामेदु इज फॉर पुडुचेरी या पु-, अ, या, अ, पोडुका, पोडुका या अरिक्कामेडु, मेडु या मेदु जो भी बोलते हैं आप, अरिक्कामेदु ये आपका पुडुचेरी के लिए। देन ऊपर आपको ममल्लापुरम या महाबलीपुरम दिख रहा होगा, this is for your Tamil Nadu. Mamallapuram, Mahabalipuram is Tamil Nadu, याद रखिएगा। एंड इसके ऊप-, ऊपर जो मसूलीपट्टनम या मछलीपट्टनम दिख रहा है म-, या, अ, माई सो, माईसोलिया, तो मसूलीपट्टनम या मछलीपट्टनम या आपका माईसोलिया, ये जो चीज़ है ये आपके, आपकी आंध्र प्रदेश में है, ठीक है ना। This is very very important Andhra Pradesh वाले रीजन में। देन आपका ताम्रलिप्ति, ताम्रलिप्ति तो आपको पता है तामलुक मिदनापुर वेस्ट बंगाल वाले रीजन में लाई करता है, ताम्रलिप्ति तामलुक मिदनापुर वाले रीजन में लाई करती है। तो very important ports and I hope you got clarity regarding that. Lothal मैंने सबसे पहले आपको बता दिया। देन, uh, भृगुकच्छ और भरूच वाला रीजन है, भागात्राव भी भगूच, भरूच वाला रीजन है। ये तीन तो आपके गुजरात के हो गए। देन सोपारा मैंने बताया आपको कि सोपारा जो है वो, अ, मुंबई का या महाराष्ट्र का पोर्ट कह सकते हैं आप। मुजरिस जो है वो आपका केरला वाला पार्ट है, कोरकाई तमिलनाडु है, पुहार कावेरीपट्टनम आपका तमिलनाडु है, एंड अरिक्कामेदु पोडुका जो है वो आपका, अ, पुडुचेरी है। देन ममल्लापुरम, महाबलीपुरम ये आपका अगेन तमिलनाडु है। मसूलीपट्टनम मछलीपट्टनम ये आपका आंध्र प्रदेश है। देन ताम्रलिप्ति जो है वो तामलुक या मिदनापुर वेस्ट बंगाल वाला रीजन लाई करता है। तो this was the map of ancient India ports. I hope you are clarity. कई बार नए नाम पुराने नाम पूछ लेता है, कई बार लोकेशन पूछ लेता है कि कहाँ पर है, भगत राव कहाँ पर है, सोपारा कहाँ पर है, इस तरीके से पूछ सकता है यूपीएससी क्वेश्चन आपसे। I hope you are ready for that, all the best. आगे मूव करते हैं न्यूज़ एनालिसिस पार्ट में, देखते हैं क्या न्यूज़ है। सबसे पहली, अ, जो न्यूज़ है वो फ्रंट पेज से है, million depends on Teesta Hasina tells Modi. तो यहाँ पे जो, अ, अ, इंडिया और बांग्लादेश के रि-, अ, के रिलेशनशिप में एक जो इशू अभी भी बचा हुआ है वो है तीस्ता वाटर डिस्प्यूट का। तीस्ता वाटर डिस्प्यूट का अभी भी ये इंडिया और बांग्लादेश के बीच में है और तीस्ता रिवर जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लाइफ लाइन है, कहा जाता है कि बांग्लादेश की लाइफ लाइन है। एंड तीस्ता रिवर वैसे आई थिंक तीन सौ किलोमीटर, तीन सौ से तीन सौ बीस किलोमीटर, तीन सौ दस पंद्रह किलोमीटर के आसपास की होगी। एंड ये राइज करती है ईस्टर्न हिमालयाज़ में। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए कि ये राइज जो करती है कहाँ से करती है, ये आपका अ, ईस्टर्न हिमालय से लाइज करती, लाई करती है और इंडिया के दो स्टेट्स में फ्लो करती है। तो ये भी थोड़ा सा आप याद रखिए कि इंडिया के कौन से दो स्टेट्स हैं जहाँ, जहाँ पे ये फ्लो करती है। तो इंडिया के जो दो स्टेट्स हैं वो है वेस्ट बंगाल, एक आपका वेस्ट बंगाल हो गया दूसरा आपका हो गया सिक्किम। तो वेस्ट बंगाल और सिक्किम वाले रीजन से ये फ्लो करती है, ये भी आपको पता रखना चाहिए। और बांग्लादेश में एंटर करती है एंड उसके बाद कहाँ पर जाती है फाइनली बे ऑफ बंगाल में, बे ऑफ बंगाल में फाइनली जाती है, ठीक है ना। और सिक्किम से ये फ्लो करती है, है ना, दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट का और जलपाईगुड़ी डिस्ट्रिक्ट, कूच बिहार डिस्ट्रिक्ट, इनसे भी फ्लो करती है, ठीक है ना। एंड ये बांग्लादेश में ज्वाइन करती है जमुना रिवर को, जमुना रिवर को ज्वाइन करती है बांग्लादेश में, ठीक है ना। बांग्लादेश में कहाँ ज्वाइन करती है, किसको, किसको रिवर को ज्वाइन करती है, जमुना रिवर को ज्वाइन करती है, याद रखिएगा इसको, जमुना रिवर को, ठीक है ना। तो ये इसका बेसिक हो गया। तो तीस्ता का कह सकते हैं आप ओरिजिन जो है वो कहीं ना कहीं सिक्किम में लाई करता है, देन वेस्ट बंगाल से फ्लो होते हुए ये बांग्लादेश में जमुना रिवर से मिलती है, फिर यहाँ पे आपका फाइनली बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में एंटर करती है। तो इसके, इसके बारे में ही जो शेख हसीना, <clears throat> हसीना है और आपके अ, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हैं, वो दोनों लोगों ने बातचीत की है। एंड उनका यही कहना है कि she is hopeful that Sheikh Hasina is hopeful that कि जो ये डिस्प्यूट है वो सॉल्व हो जाएगा एंड जो ज़्यादा से ज़्यादा पॉसिबिलिटी है वाटर की वो बांग्लादेश के पास जाएगी। ये जो तीस्ता वाटर डिस्प्यूट है इसके साथ साथ कुछ और कॉमन रिवर्स हैं इंडिया और बांग्लादेश के बीच में आपको बता दूँ तो जो कॉमन रिवर्स हैं वो हैं मोनू, मुहुरी, खोवई, गुमती, धारला एंड दूध कुमार। कौन कौन सी छह रिवर्स हैं? मोनू, मुहुरी, खोवई, गुम, Gumti, Dharla and Dudh Kumar. These are the six common rivers between India and Bangladesh जिनके रिगार्डिंग एग्रीमेंट होना है। I hope you got clarity regarding that also. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स है जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है। तो you can move with me, आप भी मेरे साथ आगे बढ़ते रहिए, है ना। यहाँ पर एनजीटी न्यूज़ में था, NGT ask chief secretary to look into the plea on water for park maintenance. तो एनजीटी के बारे में तो आपको मैंने इतनी बार बताया हुआ है कि I hope कि आप कभी नहीं भूलेंगे एनजीटी को। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बोलते हैं, 2010 के एक्ट के थ्रू बना था, है ना। अगर एक्ट के थ्रू बनती कोई बॉडी तो कैसी बॉडी कहलाती है, वो स्टैट्यूटरी बॉडी कहलाती है। अ, ये जो इन्वायरमेंटल रिलेटेड केसेस हैं उनके लिए एनजीटी बनाया गया था। तो क्या ये इंडिया पहली कंट्री जिसने एनजीटी बनाया है? ऐसा नहीं है। एनजीटी जैसा मैकेनिज्म दो कंट्रीज़ में पहले भी आ चुका था। पहली कंट्री थी ऑस्ट्रेलिया, सेकंड कंट्री थी न्यूजीलैंड जिसके पास ये आया था मैकेनिज्म, उसके बाद इंडिया में आया था। अ, कुछ और चीज़ें जैसे कि, अ, कुछ इंपॉर्टेंट इन्वायरमेंटल रिलेटेड, अ, एक्ट्स हैं जिनके केसेस इसके पास डायरेक्टली नहीं जाते हैं, वो है wild life protection act of 1972, इसके केस ये नहीं देखता है। Then forest act of 1927, इसके केस ये नहीं देखता है। And forest dwellers act of 2006, इसके केसेस भी ये नहीं देखता है। बाकी जो इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1976 आ गया, वाटर हो गया 1974 वाला, एयर पोल्यूशन 1981 वाला, ये सारे केसेस ये देखता है। तो ये एनजीटी के बारे में थोड़ा सा बेसिक हो गया। I hope you got clarity again. आगे मूव करते हैं, ठीक है ना। लेट्स मूव अहेड नाउ, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स है जिनको हमको डिस्कस करना है। तो you can again move with me.
Delhi's decision to lower the drinking age met with cheers and jeers. तो यहाँ पर दिल्ली का एक डिसीजन आया था, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये पुरानी न्यूज़ थी, जिस दिन मैंने वीडियो नहीं बनाया था उस दिन ये न्यूज़ आई थी, मैंने तो पढ़ा था खैर। तो मैं आपको बता देता हूँ कि दिल्ली ने रिसेंटली अनाउंस किया है that they will reduce the minimum age for liquor consumption from 25 to 21, 25 साल से घटा करके 21 साल वो लिकर कंजम्पशन की एज कर रहे हैं। तो now this is, this can be a question जो कि पूछा जा सकता है कि इनमें से रिसेंटली किस स्टेट ने लिकर कंजम्पशन की एज के लिए डिक्रीज किया है, 25 टू 21 किया है, या फिर कितने से कितना किया है ये भी पूछ सकता है। 25 से 18 किया है, 25 से 21 किया है, 21 से 18 किया है, ठीक है ना। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं यूपीएससी में। तो यहाँ थोड़ा आपको इस तरह के क्वेश्चन के लिए भी तैयार रहना पड़ेगा। काफ़ी प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है बिल्कुल। G N C D T D T amendment bill is murder of democracy. Gehlot ji का कहना है, जो राजस्थान के सीएम है, दैट जो G N C D T bill आया है, यानी कि जो आपका गवर्नमेंट ऑन दिल्ली का चेंज हुआ है, दिल्ली के रिगार्डिंग जो चेंज लाए गए हैं फ्रॉम द अमेंडमेंट बिल, और उस बिल के थ्रू क्या किया गया है कि पूरी की पूरी जो पावर है किसको दे दी गई है, लेफ्टिनेंट गवर्नर को। पूरी की पूरी जो पावर है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर को दे दी गई है। तो उसके लिए उनका कहना यह है कि ये जो बिल है this is the murder of democracy, इसके बाद कोई भी पावर नहीं रह जाएगी और कोई भी मतलब नहीं रह जाएगा डेमोक्रेसी का, in specially in the state of Delhi. अगली जो न्यूज़ है देखो, Odisha doctors perform the first allogenic BMT. पहली एलोजेनिक बीएमटी यानी कि बोन मैरो ट्रांसप्लांट, पहला बोन मैरो ट्रांसप्लांट वो भी एलोजेनिक, ये किया गया है उड़ीसा के डॉक्टर्स के द्वारा, and that is free of cost, ठीक है ना। Bone marrow transplant, allogenic bone marrow transplant किया गया है कहाँ पे, उड़ीसा में, फ्री ऑफ कॉस्ट किया गया है। अब दो तरीके के होते हैं ट्रांसप्लांट, एक ऑटोलॉगस होता है, दूसरा एलोजेनिक होता है। ऑटोलॉगस में क्या होता है कि जब स्टेम सेल्स यूज़ हो रही हैं वो ए, मतलब कि of the patients are used, मतलब उसी पेशेंट की ही स्टेम सेल्स का यूज़ किया जाता है उसके कैंसर ट्रीटमेंट के लिए। लेकिन एलोजेनिक प्रोसेस में एक डोनर डोनेट करता है स्टेम सेल्स, ठीक है ना। एलोजेनिक में एक डोनर डोनेट करता है, तो ये भी आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा, एलोजेनिक और ऑटोलॉगस। और इस तो ये अच्छी न्यूज़ भी थी, मैंने आपको बता भी दिया कि first bone marrow transplant allogenic कहाँ पे हुआ है, ये आपका हुआ है उड़ीसा में, तो ये आप याद रख सकते हैं। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स हैं जिनको हमको डिस्कस करना है। You can move with me. आगे साइंस एंड टेक का पेज भी आएगा आज। Amid Bangladesh liberation anniversary, role of India US in 1971 spotlight. तो यहाँ पर 1971 में जो इंडिया और यूएस का रोल था इसके बारे में यहाँ पे आर्टिकल लिखा गया है। थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप अप्रैल 28 1971 का मेमो देखें तो यहाँ पे एक पाकिस्तानी ट्रूप्स ने लॉन्च किया था operation search light. There was operation search light launched by the Pakistani troops had launched Operation Searchlight and targeted the Bangladeshi freedom fighters. Pakistan ने एक ऑपरेशन चलाया था ऑपरेशन सर्च लाइट। अगर आपसे पूछ लेता है कि ऑपरेशन सर्च लाइट क्यों न्यूज़ में था या कहाँ पे था, तो ये बांग्लादेश के रिगार्डिंग जो पाकिस्तान ने ऑपरेशन किया था।
वो था, ठीक है ना, याद रखिएगा। और अभी पचास साल होने वाले हैं, फिफ्टी ईयर्स आर देयर, है ना, जो कि हो चुके हैं for that liberation of Bangladesh. ये फोटो भी आप देख सकते हैं, Indira Gandhi is there with Sheikh Mujibur Rahman. Sheikh Mujibur Rahman के साथ यहाँ पे इंदिरा गांधी जी बैठी हैं, agreement, she is doing the agreement for that. And, uh, ये एक, uh, जो यहाँ US was a dead set against India stand, मतलब यूएस का स्टैंड क्या था उस समय, इंडिया के अगेंस्ट था। यूएस का स्टैंड जो था वो इंडिया के अगेंस्ट था। In fact that was in favour of Pakistan and Russia was in support of India. Russia जो था वो इंडिया के सपोर्ट में था, ठीक है ना। एंड यहाँ पर Indo Soviet treaty of peace, याद रखिएगा, एक Indo Soviet treaty of peace and cooperation sign हुई थी अगस्त 1971 में, ठीक है ना। Indo Soviet treaty of peace कब साइन, साइन हुई थी? 1971, क्योंकि उस समय इंदिरा गांधी ने भांप लिया था कि पाकिस्तान की हेल्प करेगा यूएसए, तो हमको भी एक पावरफुल पा-, पार्टनर चाहिए जो कि, अ, ये यूएसए जैसे, अ, एक एलाय को रोक सके, यूएसए जैसे अपोनेंट को रोक सके। तो दैट वाज द केस कि इंडिया ने यू-, ट्रो-, ट्रीटी साइन की सोवियत के साथ, ठीक है ना। एंड, uh, इंडिया की जो नॉन अलाइंड पॉलिसी थी वो थोड़ा डेंट जरूर हुई थी क्योंकि हमने सोवियत के साथ ज्वाइन कर दिया था, but Soviet naval support and military supplies assisted New Delhi in the war that followed. लेकिन ये ट्रीटी इतनी यूजफुल रही कि सोवियत ने, सोवियत ने हमको हमारी बहुत मदद की, स्पेशली कब, जब, जब वॉर होने लगा उस समय इन्होंने हमको ना, ना केवल मतलब कि, अ, मिलिट्री सप्लाईज दिया, बट उन्होंने असिस्ट भी किया, नेवल सपोर्ट भी प्रोवाइड किया। That was another thing that we got from the Soviet. And USA हमारे अगेंस्ट था, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि यूएसए जो था हमारे अगेंस्ट था। So I hope you got clarity something regarding that, है ना। ये आपको थोड़ा सा मैंने आपको इंडिया और बांग्लादेश के उस समय के, अ, हालातों के बारे में बताया और क्या हमने किया, किस तरीके से सोवियत यूनियन के साथ ट्रीटी साइन की 1971 में और उसका सपोर्ट लिया। India sends 2 lakh doses of, uh, vaccines to U N P K F, यानी कि इंडिया ने 2 लाख वैक्सीन्स का सेट भेजा है। किसके लिए भेजा है? ये हमने भेजा है यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस के लिए। यूएन, अ, पीकेएफ क्या होता है? पीस कीपिंग फोर्सेस कहलाती है। तो that is the thing which is important. और इंडिया ने, अ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये कोविड, कोविड नाइन्टीन के टाइम पे हमने जो ये वैक्सीन, अ, डिप्लोमेसी किया है, इसको क्या बोलते हैं? वैक्सीन डिप्लोमेसी, ठीक है ना। और, अ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म होता है क्योंकि अब डिप्लोमेसी जो है वो इसी तरीके से चलेगी, वैक-, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के समय में हमने जिस तरीके से कंट्रीज़ की मदद की है काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो, और दूसरे भी इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा मतलब प्रभावित है, एक सॉफ्ट पावर को भी इंक्रीज़ करता है, ठीक है ना। That is the thing that is important. अब यूएन पीस कीपिंग, कीपिंग क्या होता है? It helps the countries to navigate the difficult path from conflict to peace. मतलब कि, अ, जो वर्ल्ड है उसमें एक पीसफुल इन्वायरमेंट बना रहे, है ना, इसके लिए यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस काम करती हैं, ठीक है ना। काफ़ी ज़्यादा इसमें इंडिया में, इंडिया भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट करती है in the Indian, in the UN peace keeping forces. ये बना कब था? ये बना था वैसे 1945 में। It was found in 1945, 1945 में ये बना था, ये याद रखिएगा, इट वाज फाउंड इन 1945। और इसमें जो अभी, अ, एक्टिव पर्सनल्स हैं, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, uh, which comprise about 91,000 and active personnel about, uh, about one lakh eleven thousand five hundred twenty uniformed personnels, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये भी देख सकते हो आप कि इसमें लगभग जो, अ, यूनिफॉर्म्ड है वो ग्यारह, एक लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ बारह है और, अ, यहाँ पे, यहाँ पे 91,000 अलग दूसरे थे, तो मतलब 2 लाख से ज़्यादा ये सोल्जर्स हैं और इनके लिए रिगार्डिंग हमने क्या किया, कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है वो प्रोवाइड कराई। तो that is the thing which is important. काफ़ी बड़ा काम करता है, अ, यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस, काफ़ी अच्छा काम करती हैं एंड वर्ल्ड में पीस मेंटेन करने के लिए इनका एफर्ट जो रहता है वो हमेशा यादगार रहेगा। आगे देखो, China and Iran sign a 25 year strategic pact. China और ईरान ने 25 साल का स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन पैक्ट साइन किया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट इवेंट है और ये हमारे लिए थोड़ा सा गलत बात है क्योंकि हमको ईरान को कैप्चर करना चाहिए था, लेकिन हम नहीं कर पाए। हम, हमने वो मौका चाइना को दे दिया और चाइना ने वही किया। देखो चाइना नहीं घबराया, चाइना नहीं घबराया अमेरिका से और किसी और कंट्री से कि वो क्या बोलेंगे, वो सैंक्शन लगा देंगे, क्या करेंगे। वो बिल्कुल अपने पथ पर आगे बढ़ रहे हैं। देखो 25 इयर्स का स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन पैक्ट भी उन्होंने साइन कर लिया है with the, with the, with the Iranians और चाइनीज़ दोनों ने मिल करके, ठीक है ना। एंड इसके अलावा अगर आप देखें तो China and Russia called the US to unconditionally return to the joint comprehensive plan of action. China and Russia जो है they have called for the US to unconditionally return to the joint comprehensive plan of action. तो मतलब कि चाइना और रशिया ने यही कहा है कि यूएस को अब जेसीपीओए यानी कि ईरान डील वापस आ जाना चाहिए और रिवोक कर देना, जितने भी सैंक्शंस लगे हैं ईरान के अगेंस्ट उनको हटा देना चाहिए। सैंक्शंस हटाने से हमको तो फ़ायदा होगा, लेकिन ईरान की नज़र में तो ये चीज़ आ जाएगी ना कि यार देखो जब ज़रूरत पड़ी थी तब इन्होंने कोई मदद नहीं की, आज ये मेरे पीछे पीछे पड़ रहे हैं, ठीक है ना। तो ये एक इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे मिस्टर वैंग जो है इन्होंने 5 पॉइंट इनिशिएटिव प्रपोज किया है। चाइनीज़ ने एक 5 पॉइंट इनिशिएटिव प्रपोज किया है कि मिडिल ईस्ट में किस तरीके से आप सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी ला सकते हो। स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी अगर आपको मिडिल ईस्ट में लानी है तो उन्होंने कहा कि mutual respect, upholding equity and justice, achieving non proliferation, jointly fostering collective security and accelerating development cooperation. ये पांच चीज़ें हैं। एक बार ये पांच चीज़ें मुझे लगता है 1954 में पंचशील के नाम से इंडिया को भी ये, ये चटनी चट, चटनी खिलाई गई थी <laughs> एक्चुअली। एंड ये पंचशील की चटनी इस बार ईरान के लिए भी खिलाई है इन लोगों ने। तो अब ईरान के साथ भी वही हाल होगा जो इंडिया के साथ इन्होंने 1962 में किया था, अब वही चीज़ अब ये ईरान के साथ करने वाले हैं, ठीक है ना। तो mutual respect, upholding equity, justice, achieving non proliferation, jointly fostering collective security, accelerating development and cooperation, ये पांच चीज़ों की जो ये, अ, पांच मसालों की जो चटनी बनी है, अब देखते हैं कि इसका ईरान के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है। सो आगे मूव करते हैं।
Kerry to visit India in April ahead of Biden's climate meet. तो अब यहाँ पे बिडेन की क्लाइमेट, जो बाइडन जो है क्लाइमेट मीट करने वाले हैं उसके पहले जॉन कैरी आएंगे। एंड ये प्रिल्यूड की तरह काम करेगा of the twenty C O P twenty six. C O P twenty six यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज ट्वेंटी सिक्स, जो यूएन क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस होगा सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स, उसके पहले ये एक प्रिल्यूड की तरह काम करेगा। और ट्वेंटी सिक्स आपको बता दूं कि सी ओ पी कहाँ होने वाला है, नवंबर में ग्लासगो में होने वाला है, इट will held in Glasgow. और आपको बताना ग्लासगो है कहाँ पे, this is the question to you, ठीक है ना। तो दैट इज द क्वेश्चन. आगे मूव करते हैं। यहाँ पे एक और, एक और चीज़ आई थी, द तेरी यानी कि the energy and resource institutes of India. तो थोड़ा सा मैं आपको तेरी के बारे में बता दूं। The energy and resource institutes is a research institute in New Delhi and ये स्पेशलाइज करता है in the fields of energy, environment and sustainable development. काहे में, किस फील्ड में करता है? Energy, environment and sustainable development की फील्ड में करता है। 1974 में एस्टैब्लिश हुआ था और जब 1974 में एस्टैब्लिश हुआ था तब इसका नाम था टाटा एनर्जी रिसर्च इंस्टीट्यूट। क्या नाम था? टाटा एनर्जी रिसर्च इंस्टीट्यूट। और अब जब है काफ़ी काफ़ी चीज़ें जैसे ऑयल जैपर इंडिया में है ना, ऑयल जैपर, वो भी इसने तेरी नहीं बनाया था। एंड इसको 2003 में इसका नाम बदल करके the energy and resource institute कर दिया गया था। The energy and resource institute ये energy, environment and sustainable development की फील्ड में काम करता है। Energy, environment and sustainable development की फील्ड में काम करता है। आगे मूव करते हैं साइंस एंड टेक पेज में। तो यहाँ पे करेंट्स ऑन इंसेलाडस। तो इंसेलाडस है क्या? इट इज सैटर्न मून. याद रखिएगा सैटर्न का एक मून है इंसेलाडस। अगर आपसे पूछता है यूपीएससी की इंसेलाडस क्या है, तो ये सैटर्न का मून है। Its diameter is about one seventh that of our moon, है ना। ये भी याद रखिएगा, इसका जो डायमीटर है वन सेवेंथ है हमारे मून का, ठीक है ना। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। अगली जो न्यूज़ है वो है new species of red algae seen in west south east Indian coast. तो यहाँ पे दो नई स्पीशीज मिली है सी वीड की। They have been discovered by a group of marine biologist from Central University of Punjab Bathinda named Hypnea indica, Hypnea indica और हिपनिया बुलाटा। याद रखिएगा Hypnea indica and Hypnea bullata, these are the seaweed categories. तो ये दो सी वीड्स है जो कि नई डिस्कवर की गई हैं, हिपनिया इंडिया एंड हिपनिका, हिपनिया इंडिका और हिपनिया बुलाटा, ठीक है ना। और बुलाटा क्यों रखा गया है? क्योंकि इसमें ब्लिस्टर लाइक मार्क्स हैं इसके बुलेट के फॉर्म में, इसलिए इसका नाम रखा गया है हिपनिया बुलाटा। आगे देखो यहाँ पर, the seaweeds are the part of genus Hypnea और रेड सीवीड्स। जो हाइपनिया, हिपनिया जो ये जीनस होता है ना, ये रेड सीडी सीवीड्स का होता है, उसी की ये वेराइटीज़ हैं, ये अभी आप याद रख सकते हैं, ठीक है ना। And they are calcareous, erect, branched and red sat seaweeds.
Is the L H C on the brink of discovering physics, rediscovering physics, तो या न्यू, न्यू फिजिक्स कहना चाहिए। तो एल एच सी है क्या, लार्ज लार्ज हाइड्रॉन कोलाइडर है, लार्ज हाइड्रॉन कोलाइडर एक्सपेरिमेंट चल रहा है सर्न का, जो कि आपका यूरोपियन है, यूरोपियन उसमें है। It is situated in the Franco Swiss border, याद रखिएगा ये फ्रांस और स्विट्जरलैंड, फ्रैंको स्विस बॉर्डर पे ये लाई करता है, ठीक है ना। ये भी आपको याद रखना है कि ये फ्रैंको स्विस बॉर्डर पे लाई करता है। और ये जो काम कर रहा है, मैं अभी आपको काफ़ी डिटेल देने वाला हूँ ऐसे इस एक्सपेरिमेंट के बारे में। एंड, uh, ये इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है कि लार्ज हाइड्रॉन कोलाइडर जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हिग्स बोजोन, डार्क मैटर, इन सब चीज़ों से रिलेटेड। अगर आपसे कहीं पूछता है ना कि डार्क मैटर या इन सब चीज़ों से रिलेटेड कौन सी चीज़ है, तो ये आपकी उन सब चीज़ों से रिलेटेड है, आप याद रखिएगा, ठीक है ना। ये सर्न का फुल फॉर्म क्या है, European Organisation for Nuclear Research, European Organisation for Nuclear Research, ठीक है ना। तो ये आप ये भी चीज़ याद रखिएगा। एंड, uh, थोड़ा सा मैं आपको काफ़ी डिटेल देने वाला हूँ, तो एक एक करके मैं आपको बताता हूँ क्या क्या चीज़ें हैं। और इंडिया के, अ, रिलेशनशिप अगर आप जानना चाहते हैं, इंडिया किस किस तरीके से सर्न से रिलेटेड है, तो इंडिया एक एसोसिएट मेंबर है सर्न का, याद रखिएगा India is a associate member of CERN, यानी कि जो ये एजेंसी है, अ, उसका इंडिया एसोसिएट मेंबर है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको याद रखना है। और ये 2017 में इंडिया एसोसिएट मेंबर बना था सर्न का, सर्न का, ठीक है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। यहाँ पे देखो पार्टिकल्स, कई कई चीज़ें यहाँ पे लिखी गई हैं। आप देखो एलिमेंट्री पार्टिकल्स जो होते हैं they are classified into, into the particles called baryons. जो एलिमेंट्री पार्टिकल्स होते हैं उनको बैरियंस में हम इन, आ, आ, मतलब कि आइडेंटिफाई करते हैं। अब बैरियंस के अंतर्गत क्या क्या आता है, protons, neutrons and their anti particles, anti proton, anti neutron, ठीक है ना। तो proton, neutron, anti particles and, uh, particles that is the anti protons, ठीक है ना। फिर मिडिल मास पार्टिकल्स होते हैं कुछ, जैसे मिडिल मास जो पार्टिकल्स होते हैं वो कौन से होते हैं, they are called the mesons, they are called mesons. इसके मेंबर होते हैं the meson K and B particle. तो मिडिल मास पार्टिकल्स होते हैं वो मीजॉन्स होते हैं, के एंड बी कैटेगरीज के अंदर दो कैटेगरी आती है। Then you have leptons, leptons होते हैं, लेप्टॉन्स के अंदर आता है आपका electron and its, uh, muon and your tau. तो इलेक्ट्रॉन्स, लेप्टॉन्स, लेप्टॉन्स के अंतर्गत क्या क्या आते हैं, आपके इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, म्यूऑन आते हैं, टाउ आता है। तो तीन तरीका मैंने आपको बता दिया। पहला बैरियॉन्स बता दिया, बैरियॉन्स में क्या क्या आ गया आपका, जिसमें कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन आ गया और उसके एंटी पार्टिकल्स आ गए, मतलब कि एंटी प्रोटॉन आ गया। फिर मिडिल मास पार्टिकल्स में हमने बताया आपको मीजॉन्स, मीजॉन्स में के और बी टाइप आ गए। Then मैंने आपको बताया लेप्टॉन्स, लेप्टॉन्स में आ गया इलेक्ट्रॉन और उसका म्यूऑन एंड टाउ, ये आ गए, ठीक है ना। एंड, uh, At the smaller scale there are uh, tiny particles called, called quarks और gluons. तो uh, जो ये क्वार्क है और ग्लूऑन्स हैं, ये जो है ये टाइनी पार्टिकल्स में। There are six flavours of quarks. Quarks में छह तरीके के हैं, up down, truth, beauty, charm and strange. अगर आपसे पूछे up down, truth, beauty, charm and strange किसकी कैटेगरीज हैं, तो वो क्वार्क्स की कैटेगरीज हैं, याद रखिएगा। एंड इनके भी एंटी क्वार्क्स भी होते हैं एसोसिएटेड विद देम, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। तो अब यहाँ पे देखो लिखा है जू पार्टिकल में क्या क्या है। तो in the zoo particle while the baryons, baryons are made up of combination of three quarks. Baryons जो है they are made up of combination of three quarks. The mesons contain two quarks and एक क्वार्क और एक एंटी क्वार्क उसमें होता है, and the leptons are truly fundamental and are thought to be indivisible. तो ये, ये पार्टिकल जू था जिसके बारे में हमने डिस्कस किया। मेन तो आप ये तीन चीज़ें याद रखना जो मैंने आपको बताया ना, ये तीन चीज़ें याद रखना, बैरियंस वाली, then मीजोन वाली एंड लेप्टॉन्स वाली, कौन सा किसके अंतर्गत आता है। L H C, L H C के बारे में आपको बता देता हूँ मैं। एल एच सी जो है ये पार्टिकल एक्सेलरेटर है। लार्ज हाइड्रॉन कोलाइडर जो है वो पार्टिकल एक्सेलरेटर है जो कि पुश करता है प्रोटॉन्स को या आयंस को to the speed of light, ठीक है ना। पुश करता है किसको, प्रोटॉन्स को एंड आयंस को to the speed of light. और ये 27 kilometre ring of superconducting magnetic with a number of accelerating structures are there. It consist of a 27 kilometre ring of superconducting magnetic with a number of accelerating structures. LHC में लार्ज हाइड्रॉन कोलाइडर, तीन वर्ड है ना, तो पहला जो है लार्ज वर्ड जो है, लार्ज का मतलब है इसकी साइज बड़ी है, 27 किलोमीटर सरकमफ्रेंस में। हैड्रॉन का मतलब क्या होता है, it accelerates the protons और आयंस, ये प्रोटॉन और आयन को एक्सेलरेट करता है, इसीलिए इसको हैड्रॉन्स बोलते हैं, ठीक है ना। They belong to the group of particles called hadrons, ठीक है ना। प्रोटॉन और आयंस जो होते हैं they belong to the group of particles called hadrons, इसीलिए इसको हैड्रॉन बोलते हैं। कोलाइडर क्यों बोलते हैं, because the particles from two beams separating, travelling in opposite direction which are made to collide at four points around the machine. Machine के लगभग चार पॉइंट्स ऐसे हैं जहां पर इनको कोलाइड करवाया जाता है, ठीक है ना। तो that is the thing. और ये क्या पता कर रहा है लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर, क्या पता कर रहा है, तो ये ओरिजिन, ओरिजिन ऑफ मास क्या है, ठीक है ना। डार्क मैटर और एनर्जी क्या, क्या है, क्या है ये डार्क मैटर, क्या है एनर्जी। क्योंकि अगर आप देखो तो जब मैटर हम जानते हैं गैलेक्सीज को जिसने बनाया वो केवल चार परसेंट का है कंटेंट यूनिवर्स का, बाकी का डार्क मैटर 23% है और डार्क एनर्जी 73% है, ठीक है ना। डार्क मैटर 23% और डार्क एनर्जी 73% है। देन इन्होंने कहा कि why is far, why is far more matter than anti matter. अगर आप यूनिवर्स में देखें तो यूनिवर्स केवल और केवल मैटर का बना हुआ है, जबकि हमने ये पढ़ा है कि मैटर और एंटी मैटर जो थे वो दोनों सेम अमाउंट में प्रोड्यूस हुए थे बिग बैंग के टाइम में। तो अभी ऐसा क्यों है कि मैटर के कारण ही कि पूरा यूनिवर्स बना हुआ है। तो these are the things which which this large hadron collider is willing to find out, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना, this is the thing which is important. I hope you got clarity regarding the same, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो I hope you enjoyed this session. आगे मूव करते हैं, थोड़ा सा एक दो और न्यूज़ आइटम्स है जिनको हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर है, अ, डबल म्यूटेंट कोरोना वायरस के बारे में न्यूज़। तो डबल म्यूटेंट का मीनिंग क्या होता है बता दूं। म्यूटेशन का मीनिंग पहले देख लो। म्यूटेशन का मीनिंग होता है जेनेटिक मटेरियल में अल्टरेशन। जब भी आपका जेनेटिक मटेरियल जो है उसमें अल्टरेशन होगा तो उसको म्यूटेशन बोलेंगे, ठीक है ना। और जब बहुत बार ये अल्टरेशन हो जाए, डबल म्यूटेंट कोरोना वायरस का मतलब क्या हुआ कि जब कॉम्बिनेशन ऑफ म्यूटेशंस हो जाए, जो कॉम्बिनेशन ऑफ म्यूटेंट्स हो जाए, तब आप इसको डबल, अ, म्यूटेंट बोलेंगे, ठीक है ना। और ये आपको याद रखनी है। और इंडिया ने अभी एक कंसोर्टियम बनाया था, SARS corona virus two consortium of genomics, इन, इनका सॉग। ये क्वेश्चन आ सकता है मेरे हिसाब से, इनका सॉग याद रखिए, कंसोर्टियम था ऑन द जीनोमिक्स, है ना। तो ये मैंने पहले भी आपको बताया था कि जो इनका सॉग है, इनका सॉग, ठीक है ना, SARS Indian, uh, consortium for SARS corona virus on, uh, genomics, ठीक है ना। तो ये एक आपको चीज़ याद रखनी है कि ये क्या काम कर रहा है कि ये इसी चीज़ को स्टडी कर रहा है कि किस तरीके से वायरस जो है वो किस तरीके से म्यूटेट हो रहा है, किस तरीके से उसके जेनेटिक कंपोजिशन में वेरिएशन आ रहा है, तो ये सारी चीज़ें कर रहा है, ठीक है ना, याद रखिएगा। So that is it for the day friends, I hope you like the video. यहाँ पे जो आर्टिकल 3 है ये परमानेंट कमीशन का है। परमानेंट कमीशन के बारे में दो केसेस दिए हैं, मैं थोड़ा आपको बता दूं, दो केसेस दिए हुए हैं इंपॉर्टेंट। पहला है ब-, ministry of defence versus Babita Punia case. अगर आपसे पूछता है कि बबीता पूनिया केस किससे रिलेटेड है, तो बबीता पूनिया केस जो है वो आपका, अ, permanent commission, uh, for women in the army, उसके रिलेटेड है Babita Punia versus ministry of defence. Then दूसरा केस है यहाँ पे लेफ्टिनेंट कर्नल निताश, Nitisha versus union of India, lieutenant colonel Nitisha versus union of India. ये केस क्या है, बेसिकली उन्होंने कहा कि आर्मी के अंदर एक जो इवैल्यूएशन प्रोसेस होती है, आर्मी के अंदर जो इवैल्यूएशन प्रोसेस होती है काफ़ी सेलेक्टिव है and that is biased also, काफ़ी सेलेक्टिव है and that is biased also, and इसीलिए वुमेन को परमानेंट कमीशन में दिक्कत होती है। That is, these are the things. Permanent commission आपको पता होना चाहिए कि जैसे अमूमन जो परमानेंट कमीशन नहीं मिलता उसमें टेन प्लस फोर यानी कि आप 14 सालों तक मैक्सिमम नौकरी कर सकते हैं, लेकिन परमानेंट कमीशन में आपको क्या है 20 साल के बाद आपको एलिजिबिलिटी मिलती है पेंशन के लिए। तो परमानेंट कमीशन में आप एटलीस्ट 20 साल की नौकरी कर लेते हो ताकि आप पेंशन और बाकी जो पर्क्स हैं उनके लिए एलिजिबल बन जाते हो। So this is the importance. And अभी जो है आर्मी के लिए भी परमानेंट कमीशन अलाउ कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। So these are the things for today friends. I hope you like the video. Please do like and subscribe. Keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.